Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ निधि और निधि's किचन में आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, सेहतमंद होंगे और अपना अच्छे तरीके से ध्यान रख रहे होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, बस गला थोड़ा सा ख़राब हुआ है। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ रेडीमेड आटे से आप कैसे बनाएं बहुत ही अच्छे खिले खिले दही वड़े। बिल्कुल कम टाइम में, जैसे मैंने झटपट बनाया है वैसे ही आप भी बना लोगे। तो यहाँ पे कुछ करना नहीं है आपको। जो रेडीमेड मेंदू वड़ा का आटा मिलता है, जो वड़े का आटा मिलता है, आप नॉर्मली मार्केट में बोल के उड़द की दाल का आटा आप ला सकते हो इजीली। आपको डेयरी पे या फिर आपको डीमार्ट वगैरह में मिल जाएगा। आजकल तो बहुत ईजी हो गया है, ये सारी चीज़ें रेडीमेड मिलना बहुत आसान है। तो बस क्या हो गया, अचानक से हस्बैंड ने कहा आज दही वड़ा बना दो। तो मैंने कहा अब मैं क्या करूं, तो बस फटाफट से निकाला फ्रिज में से ये आटा और फटाफट से बनाने लग गई मैं दही वड़ा। आइए देखते हैं ये कमाल का मज़ेदार दही वड़ा कैसे बनाया है। तो यहाँ पे ना पहले आटे को आप निकाल कर किसी बोल में रखिए, उसके बाद उसमें थोड़ा पानी डालिए, because वो बहुत ज़्यादा थिक होगा। इतना थिक हमें नहीं बनाना है। इतना थिक अगर आप बना दोगे ना तो फिर वो पूरा आटा आटा जैसे लगेगा। तो इसको फेंट लेना है थोड़े से पानी के साथ। इसके बाद हम दूसरा बाउल लेंगे, उसमें हम डालेंगे दही। तो ये दही जो है वो मेरे घर की जमाई हुई नहीं है, मैंने बाहर से ही मंगाई हुई है। तो यहाँ पे दही में पानी बिल्कुल मत ऐड करिएगा। इसमें हम डालेंगे शक्कर। अगर आपको चाहिए तो हल्का नमक भी डाल सकते हो, पर मैं यहाँ पे नमक का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैंने वड़े के आटे में थोड़ा सा नमक डाला है और चटनी वगैरह तीखी होगी तो दही मीठी रहे तो अच्छा लगेगा। तो खट्टा मीठा नमकीन सा फ्लेवर आपको मिलेगा खाने में। तो यहाँ पे देखिए दही को काफ़ी अच्छी तरीके से मैंने फेंट लिया है और अब हम इसको रख देंगे फ्रिज में एकदम ठंडा होने के लिए। ये ऑलरेडी ठंडा ही था, लेकिन मैं फिर से इसको रख दे रही हूँ क्योंकि दही वड़े में बहुत अच्छा लगेगा। तो बस यहाँ पे आटे में नमक शमक नमक शमक डाल देते हैं। यहाँ मैं ये कह रही थी और आप सभी लोगों को आटा बता रही हूँ कि इस तरीके से आपका जो आटे का बैटर है वो होना चाहिए। तो बस इसको काफ़ी अच्छी तरीके से फेंट लिया है और अब आप देख सकते हो मेरा आटा पहले कैसा था और अब कैसा है। तो बिल्कुल ही कुछ इस तरीके से आपको भी करना है दोस्तों। ये देखिए पतला नहीं किया है मैंने, बट एकदम परफेक्ट बना लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक आपको गोल आकार देना है वड़े का। तो आपको उंगलियों में पूरा आटा जो है वो एक पकौड़ी के जितना ले लेना है और उसके बाद आपको कढ़ाई में किस तरीके से छोड़ना है ये मैं आपको दिखा रही हूँ अभी।
तो आपको जो उंगलियों के प्रेशर से आपको एक बॉल जैसे निकालने, बॉल का शेप निकालना है, उस तरीके से उसी शेप में आपको ऑयल में ऊपर हाथ को छोड़ना है। और अगर आप चाहें तो दूसरे हाथ की मदद से एक गोल आकार से मुट्ठी बना लीजिए और उससे आटा जो ऊपर निकलेगा गोल में उसको आप ले लीजिए और डायरेक्ट कट करके ऑयल में छोड़ दीजिए। ये भी तरीका होता है इस वड़े को बनाने का, पर मुझे हाथों से कुछ इस तरीके से मैं बना लेती हूँ इजीली, तो इसलिए मैंने इस तरीके का इस्तेमाल किया है और वही तरीका मैं आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं ढेर सारे वड़े, मतलब जैसे 7-8 वड़े, क्योंकि मेरी कढ़ाई में जितने वड़े जाएंगे उस हिसाब से मैं वड़ों को फ्राई कर लूँगी। और हाँ, वड़े आपस में चिपके नहीं, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो अब हम क्या करेंगे, जब हमें लगेगा कि एक साइड से थोड़े हमारे वड़े जो पक गए हैं, तब हम पलटे की मदद से इसको अलट पलट कर लेंगे। जैसे देखिए अभी यहाँ पे ये वाइट दिख रहा है, तो ये अब इसको लेट मैंने ऐड किया था और बीच के जो मेरे वड़े हैं वो लगभग तैयार होने लगे, तो मैं पहले उनको पलट लूँगी और फिर बाकियों को पलटूँगी। तो बस कुछ इस तरीके से मैंने इनको निकाल लेना है। एक प्लेट में निकाल लीजिए। इसके आगे का प्रोसेस आपको दही वड़े के लिए क्या करना है वो भी बता देती हूँ। दोस्तों, अगर मेरी आपको आवाज़ क्लियर नहीं आ रही होगी तो उसके लिए प्लीज़ प्लीज़ सॉरी, क्योंकि मेरा गला बहुत बुरी तरीके से बैठा हुआ है और मैंने सोचा था कि ठीक हो जाएगा तब मैं वीडियो बनाऊंगी, पर 2 दिन हो गए थे वीडियो नहीं अपलोड किए, तो मैंने सोचा लाओ फटफट से इसी आवाज़ में आप लोगों के साथ वीडियो को शेयर कर दिया जाए। तो बस यहाँ पे देखिए जो बाकी के आटे का वड़ा है वो भी मैं बना लेती हूँ। तो फटाफट से सारे वड़े बनाने के बाद आगे के प्रोसेस में आपको बताती हूँ कि क्या करना है। तो बस देखा आपने कितनी इजी तरीके से मैं हाथों की मदद से ही गोल गोल पकोड़े बना ले रही हूँ, वड़ों को बना ले रही हूँ। तो आप भी इसी तरीके से करिएगा। तो बस इसी तरीके से मैं बाकी वड़ों को भी छान लूँगी। और यहाँ पे देखिए बहुत अच्छे से फूले फूले से बिल्कुल रसगुल्ले जैसे लग रहे हैं ना वड़े। तो चलिए मैं तो मजाक कर रही थी। तो यहाँ पे बस इसी तरीके से मैंने सारे वड़ों को छान लेना है। इसके बाद हम क्या करेंगे, एक बाउल लेंगे, उसमें हम ठंडा पानी लेंगे, बिल्कुल ठंडा फ्रिज का पानी लीजिएगा। उसमें हम डाल देंगे अपने छाने हुए वड़ों को। और आप देख सकते हो ना वड़े कितने प्यारे लग रहे हैं, काफ़ी अच्छा लग रहा है, ऐसे लग रहा है ऐसे ही खा लूँ। मेरे बच्चे तो खा ही रहे थे। तो इनको ना थोड़ा सा इसमें 5 मिनट के लिए मैं छोड़ दूँगी। और उसके बाद ये देखिए ये वड़े का कलर भी चेंज हो गया है, थोड़े फूक भी गए हैं। तो अब हमें हाथों की मदद से हल्का हल्का सा प्रेस करके इनको निकाल लेना है। क्या होता है ना, पानी की वजह से काफ़ी अच्छे ये सॉफ्ट हो जाते हैं, तो वड़े खाने में बहुत अच्छे लगते हैं।
तो कुछ इस तरीके से मैंने इसको निकाल लिया है। चलिए अब तैयार करते हैं हमारा दही वड़े का प्लेट। तो दही वड़ा प्लेट तैयार करने के लिए सबसे पहले ज़रूरी तो है आपको एक अच्छी सी प्लेट ले लीजिए। अगर आपके घर में गेस्ट आए हैं तो उनको सर्व करिए बहुत अच्छे तरीके से। और दही वड़ा को कैसे देना है ये मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए, जो वड़े पानी से मैंने निकाल रखे थे अब उनको मैंने इस प्लेट में रखा है। उसके बाद हम दही से इसको ढेर सारा नहला देंगे ताकि ये काफ़ी अच्छी तरीके से भीग जाए, दही जो है वो इसमें पूरी तरीके से समा जाए। और हम थोड़ा एक्स्ट्रा दही ही डालेंगे क्योंकि थोड़ा सा पकोड़े जो है वो भी दही को ऑब्जर्व करेंगे, तो बस इसीलिए यहाँ पे दही थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल कर लीजिए। तो यहाँ पे अब मैंने डाला है इसके ऊपर से बिल्कुल मस्त लाल मिर्च, और कितनी प्यारी लग रही है ये लाल मिर्च देखने में। अब हमने इसमें डाल देना है हरी हरी चटनी तिखी वाली, ताकि खाने में खट्टा मीठा तीखा सबका स्वाद आए। और यहाँ दोस्तों मैंने मीठी चटनी भी बनाई थी, पर इस वक्त मैं भूल गई इसमें ऐड करना, पर मैंने वीडियो के बाद ना ऐड किया क्योंकि जब मुझे दिखा कि मैंने मीठी चटनी तो ऐड ही नहीं करी तो मैंने बाद में से ऐड किया था। तो दोस्तों प्लीज़ आप भी ऐड कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए इसके ऊपर डाल दीजिए थोड़ा सा आलू सेव या सेव भुजिया, जो भी आपके घर में हो। बहुत अमेजिंग, बहुत मज़ेदार ये दही वड़ा बना है और बहुत ही कम टाइम में बना है दोस्तों। तो आपको मैं अंदर से दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट, कितना खिला खिला बना हुआ है, बिल्कुल कोई कमी नहीं है इसमें। तो कुछ इस तरीके से हस्बैंड को बनाकर खिलाया, बहुत अच्छा बना था, उन्होंने भी कहा बहुत टेस्टी लग रहा है। तो I hope आपको भी पसंद आया होगा दोस्तों। अगर आपको अच्छा लगा हो रेसिपी तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करें, वीडियो को लाइक दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। ऐसी ही मज़ेदार रेसिपीज़ व्लॉग लेकर मैं आप लोगों के लिए आती रहूँगी। तो बने रहिएगा वीडियो पे, चैनल पे, और अपना ढेर सारा प्यार दीजिएगा। बाय बाय, जय श्री राम।